इस वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं, ये है washing machine और ये है washing machine का spin timer. अगर आपके washing machine का spin timer इस तरीके से घुमाने पर तुरंत वापस आ रहा है, स्लिप कर रहा है या फिर spin timer काम नहीं कर रहा है, तो कैसे आप अपने घर पर ही खुद से अपने washing machine की spin timer को change कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल, बिल्कुल आसान होते हैं। इसके लिए तो सबसे पहले आप अपने washing machine में लगे बिजली की बोर्ड से जो प्लग वायर है उसको अलग कर दें। उसके बाद आपको आपके washing machine के पीछे के साइड जाना है। ये देखिए, हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये है पीछे की कवर। इसमें लगे होते हैं छोटे छोटे स्क्रू, जिसे हमने पेचकस की मदद से निकाल दिया है। इस वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं washing machine की spin timer को आप अपने घर पर खुद से ही change कर सकते हो। Washing machine की spin timer को change करने के लिए सबसे पहले washing machine के अंदर की कवर को खोलने के बाद यहाँ पर ड्रेन के पार्ट में एक रस्सी बंधा होता है, उसे खोलना होगा। तो मैंने यहाँ से खोल दिया है आपको दिखाने के लिए। उसके बाद आपको अपने washing machine के ऊपर वाले पार्ट को खोलना होगा। इसके लिए इसमें लगे होते हैं स्क्रू, जिसे पेचकस की मदद से हमने खोल दिया है। अब हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पर ये वाले पार्ट को इस तरीके से हटा दें। उसके बाद इस पार्ट में लॉक होते हैं, तो लॉक को फ्री करने के लिए इधर साइड से आपको ठोकना पड़ेगा, इस साइड से, तो लॉक फ्री हो जाएंगे। उसके बाद इस चीज को ऐसे पकड़ना है ताकि ये washing machine के ऊपर वाले पैनल को इजी आप निकाल सकते हो। तो, तो फिर यहाँ पर देखिए, ये है spin timer. इसमें सिंपल दो ही वायर होते हैं, कोई बहुत बड़ी खेल नहीं है। अगर spin timer स्लिप कर रहा है, ख़राब हो गया है, तो आप उसे इजी change कर सकते हैं। सिंपल आपको करना यह है कि इनकी फ़ोटो खींचनी है। फ़ोटो खींचने के बाद मार्केट में जाकर सेम कंपनी के सेम कलर्स वाले वायर के आपको spin timer खरीदना है। सिंपल पुराने वाले टाइमर के वायर को काट कर नए वाले टाइमर के वायर की connection करना है, जिससे आप इजी खुद से ही अपने washing machine के spin timer को change कर सकते हो। तो spin timer change करना बहुत ही सिंपल, बिल्कुल आसान है, जिसे आप इजी अपने घर पर ही change कर पाएंगे।